वेल्कम सिंप्लिफिकेशन के इस मौक टेस्ट में आपका स्वागत है मौक टेस्ट में आपको मज़ा आता है क्योंकि जो आप पढ़ते हैं वो टेस्ट होता है मौक टेस्ट कुछ दिनों से नहीं हो रहा था मैं फिर सुरू कर रहा हूँ और IVPS क्लर्क और RRB एसिस्टन दोनों के रिए यह इंपॉर्टिंट रहेगा तो देखी टेस्ट सुरू होगा सेवन कुस्टिंस है इन सेवन कुस्टिंस को त्री मिनिट्स में सॉल्व करने है एक होगा सॉल्व करना है दूसरा होगा सीखना जब टेस्ट देंगे तो टेस्ट देंगे फिर मैं एक्स्प्रेंट करूँगा है ठेक है तो फिर स्टार झाल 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 उमईद है कि आपका टेस्ट अच्छा रहा होगा आपने maximum questions solve किया होगी फिर वे new students के लिए भी और पुराने के लिए भी कि कुछ questions, calculation का बड़ा part मिल में होता है और जहां जर्वत होती है, वहां copy pain का इस्तेमाल करते हैं आईए बात करता हूँ, दोनों तरसे first question है, ये है, ये है, ये है ये है हमारा question है आप इसको कैसे solve परेंगे पता 1.75 का double होता है 3.5 उसका double होता है 7, 7 into 4, 4 into 4 आपको दिखेगा 4 into 4 यहां लिखता हूँ, आपको दिखेगा question mark, यहां दिखेगा ने, into 4 into 4 दिखेगा और यहां पर 12 into 12 into 12 तो 4 से 3 into 3 into 12, इतना ही दिखेगा इतना ही दिखेगा, इतना ही दिखेगा इतना ही दिखेगा, यानी question mark, is it what do? 108 answer, यही आपका रफ़वक होना है बोले समझ में आया है नहीं बताता हूँ, बताता हूँ 100 में 25 कितने होते हैं 100 में 50 कितने होते हैं, 2 तर 25 इसका हाफ है ना, वो 4 होगे कि नहीं यह जो 28 है, इसको 7 into 4 लिखिए 1.75 का double होता है, 3.5 उसका double होता है, 7 यानी यह 4 times में कट गया और यह 4 into 4 आपको दिखता है दरसल यह 12 into 12 into 12 और आपको दिखता है, this 3 into, आपको दिखता है, this 3 यह 9 into 12, यही दिखता है, यही answer होता है खीक है? आई, हम लोग second question की होड आगे बढ़ते हैं हमारा second question है, यहां बनाता हूँ 55 percent of square root of what is equal to 2 to the power 5 plus 1 2 to the power 5, 32 होता है, यह समों को पता है, नहीं पता है तो 3 to the power 4, यह तो जरूण पता है, 16 होता है into 2, 32 होता है, यानी यह 33 होता है यानी, यानी, कुछ नहीं तो कम से कम, ऐसा तो किजिए 5 percent किसी का 3 है, यानी 1 by 20, यानी 60, यानी 3600 answer होगा कि नहीं बोली, 3600 answer मतलब ऐसा है कि 5 percent इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब, इस 5 percent इसको हमने ऐसे समझा कि ये तो भाई 100 है न, ऐसे समझा इसका मतलब, इसका मतलब हमने ऐसे समझा कि ये तो 5 है, ये तो 100 है, ये तो, ये तो, ये तो 20 है, ये तो 20 into 3, 60 है question mark is equal to 60 का square है, क्योंकि question mark का square root ये 60 है, तो question mark क्या है, question mark क्या है, 60 का square है, यानि 3,600 है यानि कहने का मतलब यह है कि बड़ा पाठ मन में होता है हलका सा कहीं थोड़ा रफ वग करते हैं और एंसर हो जाता है ऐसे ही आपको सोचना है फिर भी मैं लिखूंगा जरूर ताकि इनका फर्स्ट क्लास है उन्हें भी जरूर समझ में आए और वो भी इन्जॉय करें इसलिए एक्स्पेन में करूँगा हर कुश्चन का देखिए थार्ड नमबर थ्री है स्क्वार रूट अफ एक्स है इंटो रूट अबर थ्री सिक्स्टी है इस इक्वल टो वन इट्टी है एक्जाम में बनाने का तरीका होगा देखिए तरीका होगा कि यह तो सिक्स्टी है अब यह स्क्वार रूट ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं यह सिक्स्टी इंटो सिक्स्टी का स्क्वार रूट है स्क्वार रूट कैंसर नहीं समझे इसे हमने समझा square root of 60 into 60 overall square root cancel हो गया तो x into 360 है और ये तो 3600 है बोलिए ये कटा की नहीं ये 10 होआ की नहीं ये 10 answer होआ की नहीं ठीक है x का value 10 होआ उसके पाद fourth number question 11 into 8 plus 288 by square root of question mark is equal to 10 square solve ऐसे करना है 88 और 100 का difference हुआ 88 और 100 12 12 से इसे cancel किया 24 और ये हुआ square root root of question mark यानि this is equal to 24 square that means 576 बोलिए समझे की नहीं दर असल होता ये है देख रहे है क्या है मैं बताता हूँ ये तो 100 है ये तो 88 है ये तो minus 88 है ये तो 12 है ये तो 12 है और ये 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 तो 24 है, है कि नहीं गुदी, ठीक है, यह हमारा 4th number question, ठीक है, इसके बाद आए, 5th number question, 5th number question बहुत शांदार है, 9 to the power 6 into 3 to the power 10 is equal to what into 9 to the power 8, powers same number के same होते हैं, यह 9 है, यह 9 है, तो हम लो 9 के रूप में express करना चाहेंगे, 10 का मतलब 2 into 5, 2 निचे आया, 3 square मने 9 to the power 5, 5 or 6, 11 में 8 less वा 3, यह कशी नंबर का square है, वो 9 का power 3 है, यानी 3 to the power 6 है, यानी 27 square है, यानी 27 answer है, नहीं समझे, नहीं समझे, नहीं समझे, यह 3 to the power 10 को, 3 square to the power 5, यानी 9 to the power 5 होते हैं, और ऐसा करने से 5 or 6, 11 में से 8 less हुआ, 3, यानी, यानी question mark का जो square है, उदर असल 9 का power 3 है, यह 3 square होता है, यानी 3 to the power 6 है, छेठो 3 है, तीन तो 3 का, आप square क्यों न कहें, 27 का square क्यों न कहें, question mark को 27 क्यों न कहें, ठीक है, आईए, इसके बाद, next question, next question देखिए, 6th नंबर question, what minus 18 percent of 350 is equal to 19 into 7, इसे आप बोले 7 से 50, 50, कित्रा परसंट 50 का, 19 होगा, 38 परसंट होगा, question mark is, इसके जगह पर 38 परसंट होगा, यानी 56 परसंट होगा, नहीं समझे, सुनी, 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 ये 7, 7, 50, नहीं समझे, छोड़िये, what percent of this, the 50 percent of this is equal to this, और 50 percent half होता है, कहने का मतलब, is equal to 19 into 2, यानी 38, यानी 38 परसंट होगा, 38 प्रस 18, यानी 56, जदी बोले, लेकिन ये पूरा कैल्कुलेशन मन में होता है, मन में होता है, इसके पात, 7 तुमझे, what minus 210 by, 35 minus 10 is equal to 14, ये क्या है, 25 into 14 को 50 into 7 पुलते है, 350 and 210, 560, answer नहुआ, answer नहुआ, ये 25 हैना, 25 into 14, go, the result 15 to 7, 350 कहते हैं, और 350 ये add होगा, तो 350 plus 210, 560 नहुआ, U IIC, इस एक्जाम का आया हुआ, ये 7 कुर्षिन मेमोरी बेस्ट, आप में से ही किसी ने भेजा था, मुझे लगा कि मॉक टेस्ट के लिए एक अच्छा पीपर रहेगा, 7 कुर्षिन मैंने लिए, और मुझे लगा 3 मिनट्स देना सफीशिंट है, जादतर कुर्षिन, लगभग सारे कुर्षिन्स, विदाउट यूजिंग पेन पेपर सॉल्व किये जा सकते हैं, फिर भी जहां जरुवत हो, थोड़ा बहुत पेन पेपर का इस्तेमाल आप अवस्य करें, मुझे उम्मीद है कि आपने इसको एंज्योई किया होगा, आगे आने वाले समय में कुछ और इंपोर्टेंट टॉपिक्स के मॉक टेस्ट में लेना चाहूँगा, ओके, आल दे बेस्ट।